नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, आप में से काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि Bihar Police Constable के पदों पे जो है अपना तैयारी कर रहे हैं। उन सभी के लिए जो है गुड न्यूज़ यहाँ पे निकल के आ चुका है, क्योंकि उनका परीक्षा कब होने वाला है, कैसे होने वाला है, एग्जाम सेंटर कहाँ पढ़ने वाले हैं और किस तरह से एग्जाम होगा, इससे जुड़ी जो है सभी जानकारी ऑलमोस्ट यहाँ पे आ चुका है। तो अगर आप भी Bihar Police Constable का जो फॉर्म है, जैसे कि वैकेंसी के बारे में आपको हम थोड़ा जानकारी देना चाहेंगे कि जो इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर आपका कांस्टेबल की भर्ती आई थी हुई थी, जो कि अक्टूबर में आप सभी जानते हैं कि उसका एग्जाम रद्द करके और रोक दिया गया, बोला कि दोबारा एग्जाम इसका होगा, ठीक है। तो एग्जाम का डेट भी आ गया है और किस तरह से आपका एग्जाम होगा उसकी सभी जानकारी यहाँ पर ऑलमोस्ट आ चुकी है। तो इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल से ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो उसका लिंक हमने दिया हुआ है, जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। देखिए, मेरे पास जो एक ऑफिशियल लेटर है जो कि नौ पाँच दो हज़ार चौबीस को ही जारी किया गया था, ठीक है। तो मैंने एक वीडियो बनाकर आप सभी को जानकारी दिया ही था कि नब्बे परसेंट ये सही हो सकता है, दस परसेंट इसको हम गलत मान सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आप देखेंगे तो यहाँ पे आज का जो हिंदुस्तान का पेपर है ना, वहाँ पे भी इसको पब्लिश कर दिया गया है कि आपका जो एग्ज़ाम है ग्यारह, अठारह, इक्कीस, पच्चीस, अट्ठाईस और इकतीस अगस्त को होने वाली है, ठीक है, जो कि पूरी तरह से आपका रिटन टेस्ट होने वाला है। इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पे आपका भर्ती निकाली गई थी और अक्टूबर में इसका एग्जाम रद्द हुआ था, ठीक है, जैसे कि आप सभी भली भांति जानते हैं। तो पेपर में आ जाने का मतलब क्या कि यहाँ पे ये हंड्रेड परसेंट सही इसको मान सकते हैं, आपका जो एग्जाम है ना इसी डेट पे होने वाले हैं। आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे कि अभी तक ऑफिशियल पोर्टल पे नहीं आया हुआ है। देखिए, ऑफिशियल पोर्टल पे इसलिए नहीं आया हुआ है कि ये लेटर है, विभागीय लेटर होता है, जो कि जो भी जिला के डीएम होते हैं ना उनको लिखा गया है कि हमारा जो केंद्र बनने वाले हैं वो ज़िले में बनने वाले हैं, तो उस पर थोड़ा सा उसकी जो भी विधि व्यवस्था है, जो भी उसकी देख रेख है, समीक्षा है, वो की जाए, ठीक है। तो इसलिए लेटर लिखा गया, तो इसलिए यहाँ पे अभी नहीं आएगा। लेकिन हाँ, एग्जाम से कुछ पहले, जैसे मान लीजिए अभी तीन महीना है, तो तीन महीने से जैसे मान लीजिए एग्जाम आपका रहेगा, उससे दस पंद्रह दिन पहले ही पोर्टल पे आ जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपना जो तैयारी है वो बेहतर करना शुरू कर दीजिए। जो भी आप तैयारी किए हैं उसका रिवीजन भी कीजिए, क्योंकि रिवीजन रिवीजन करिएगा तो कहीं ना कहीं आपका स्कोर अच्छा जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको एक पीडीएफ नोट्स उपलब्ध करवा देता हूँ, जो कि बहुत ही कम सिक्सटी नाइन रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। और ये जो है एग्जाम दौर के जो स्पॉट टीम है ना, उनके द्वारा तैयारी की गई है। देखिए, इसमें फ़ायदे ये है ना कि आप कहीं भी, जैसे मान लीजिए कहीं ट्रेवल कर रहे हैं या फिर आप कहीं अपने लैपटॉप मोबाइल से कहीं पढ़ना चाहते हैं, तो आप इजीली पीडीएफ नोट को पढ़ सकते हैं। आप चाहें तो प्रिंट करके भी निकलवा सकते हैं और इससे अपना रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें मिलेगा क्या, वो सबसे पहले आपको पता होनी चाहिए। देखिए, जो भी प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन है ना, अठारह सौ से ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं, जिससे आपको कहीं ना कहीं अच्छा रिवीजन हो जाएगा, तैयारी महत्वपूर्ण है इसके लिए, क्योंकि आप तैयारी बेहतर नहीं करेंगे तो कहीं ना कहीं आपका रिजल्ट नहीं होगा। क्योंकि इसमें जो है अठारह लाख से अधिक आप देखेंगे तो अठारह लाख से अधिक यहाँ पे बच्चों ने जो है इसमें फॉर्म को भरा हुआ है, तो कहीं ना कहीं आपका जो कंपटीशन है वो तगड़ा होने वाला है, इसलिए आपका रिवीजन भी जरूरी है, ठीक है। उसके बाद जो भी जीके जीएस के क्वेश्चन होते हैं बाईस सौ प्लस आपको देखने को मिलेगा। हिंदी का जो क्वेश्चन है तीन सौ प्लस आपको देखने को मिलेगा और साइंस का जो क्वेश्चन है आठ सौ से प्लस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं Bihar Police Constable का री एग्जाम का आप पीडीएफ नोट्स ढूंढ रहे हैं जिससे अपना रिवीजन करना चाहते हैं तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। सिक्सटी नाइन रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। आप यहाँ पे बाई नाउ के बटन पर क्लिक करके इसको बाई कर सकते हैं। इसका जो लिंक है हमने नीचे उपलब्ध करवा दिया हुआ है, जहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ पे बाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे name, last name, phone number, email ID, ठीक है, और यहाँ पे आकर इसको प्लेस ऑर्डर के बटन पर क्लिक करके आप यूपीआई या फिर जिससे भी पेमेंट करना चाहते हैं पेमेंट करके इसको इजीली बाई कर सकते हैं। और बाई करते समय किसी प्रकार की समस्या हो रहा है, किसी प्रकार की आपको दिक्कत हो रहा है, जैसे कि मान लीजिए आपका पेमेंट कट गया, ठीक है, और आपका यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड नहीं हुआ, ठीक है, तो उस कंडीशन में इनका जो नंबर है आप यहाँ पे देख सकते हैं, इनको चाहें तो व्हाट्सअप या फिर सीधे इनको कॉल कर सकते हैं, ये आपकी पूरी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो मैंने ऑलमोस्ट आपको बता दिया है, बाकी आपका जो Official Notice है यहाँ पे आ जाएगा, उसके बाद आप उसको डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे जो लेटर है वो भी आ चुका है और इसमें देखेंगे तो जो भी आपका एग्जाम होने वाला है ना, एक ही पाली में आपका होगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं कि बोला गया है कि आपका जो एग्जाम होगा ना एक ही पाली में यहाँ पे होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए, जो कि सात, ग्यारह, अठारह, इक्कीस, पच्चीस, ठीक है, यहाँ पे अट्ठाईस और इकतीस अगस्त को आपका एग्जाम होने वाले हैं। एग्जाम कहाँ होगा तो देखिए पूरी संभव है कि आपका जो एग्जाम होगा ना आपके ज़िले में ही कराई जाए, लेकिन एक ही पाली में होगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि पहले भी जिलावार आपका जो है एग्जाम होता था और इस बार भी जिलावार ही आपका एग्जाम होने वाली है, जहाँ तक मैं समझता हूँ, ठीक है। और कौन से ज़िले में जो है कितनी पालीवार जो वांछित सीटें हैं वो बताई गई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं पटना में इतने सीटें हैं, मतलब कि संभावित है, पूरी तरह से कंफर्म नहीं है। टोटल देखेंगे तो इतना यहाँ पे जो है सीट यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। तो मैंने ऑलमोस्ट आपको सारा जानकारी बता दिया है, कहीं भी किसी प्रकार की डाउट्स है, कन्फ्यूजन है तो आप हमें पूछ सकते हैं। बाकी हमने सभी जानकारी को कवर किया हुआ है कि आपका जो एग्जाम है पूरी तरह से ऑफलाइन होगा, जिस तरह से होता था, आपके ज़िले में भी कंडक्ट कराए जा सकते हैं या फिर अल्टरनेटिव जिला भी भेज भेजा जा सकता है आपको, और बाकी एक पाली में ही आपका एग्जाम होगा। तो अपनी एग्जाम की जो तैयारी है, एग्जाम दौर के जो भी पीडीएफ नोट्स है उससे आप रिवीजन करके बेहतर तैयारी कर सकते हैं और कहीं ना कहीं आपका रिजल्ट अच्छा आने में एग्जाम दौर का जो पीडीएफ नोट्स है वो आपको अच्छा रिजल्ट देने वाला है। तो लिंक नीचे है, जाकर उसको बाई कर सकते हैं, बहुत ही कम चार्ज है, आप उसको बाई करके एक बार चेकआउट करना। Thank you very much.